मूवी की स्टार्टिंग में हमें जिनी को दिखाते हैं, वो एक आर्किटेक्टर स्टूडेंट है और वो अपनी हिस्ट्री प्रोफिसर मार्को को बहुत पसंद कर रही होती है, जिनी मार्को के एटेंशन सीख करने के लिए कुछ ना कुछ खरती रहती है, ये मार्को को भी एक वालेंटेंस्टे के दिन मार्को बाहर क्लास ले रहा होता है, क्लास कतम होते हैं, जिनने बाके उसके पास आती है, और उसे एक फॉंटेंग के पास ले जाती है, जिनने उसे ठीक से कड़ा करती है, और आई लव यू केकर एक ब्रॉइंग देती है, तब इस ब्रॉइंग और एक लटकी का प्रोपोजल एकसिट करता है इससे जिनी बहुत नराज और दुखी होती है जिनी मारको को अवैड करने लगती है एक दिन रात होने के वज़े से मारको ही जिनी को घर तक ब्रॉप देता है नेक सीन में जिनी एक शो की अडिशन में जाती है और reject होती है मारको बाहर कार में बैट कर जिनी की love confession जो उसने मारको से चुपा कर रखाता इसे पढ़ कर हस रहाता जिनी रोकर ही बाहर आती है जिनी कार में बैट कर कीती है मैं reject हो गई हूँ और जोर से रोने लगती है आप मारको जिनी का परसो का proposal एकसेट करता है जिनी कुशी से चिलाने लगती है निक सीन में मारको एक email टाइप करते हुए दिखता है वो कीता है जिनी हम दोनों के पीच में क्या हुआ है तुमने क्यों अच्छानक मुझसे break up कर लिया है मैं सोचता हूँ कि रात पर वो मारको की pictures देखते रहती है एक दिन जिनी अपने architect काम के दोरान एक restaurant में जाती है वहाँ जिनी सालों बार मारको की classmates से मिलती है उनसे पता चलता है कि आज वो लोग मारको को meet करने वाले है और वो उनका executive chef है ये सुनकर जिनी मारको को देखने के लिए बहुत excited होती है और कीती है हम अब एक ही building में work करने वाले है और same air को breathe करने वाले है जिनी बहुत excited थी और तोड़ा सा nervous भी थी अब जिनी kitchen में आकर मारको को चुपके से देखने लगती है अब मारको भी उसे देखता है पास जाकर shake and करके किस करता है और पुछता है किसी हो Actually मारको अपनी friends के साथ मिलकर अपना one restaurant open करना चाहता था So उसने ये business meet arrange किया था मारको ने बहुत सारे architects को meet किया था लेकिन किसी का भी design उसे पसंद नहीं आया था So friends ने architect post के लिए जिनी का नाम लिया था मारको ने भी इसे accept किया था ये सुनकर जिनी कुछ होती है लेकिन मारको नॉर्मल था अब ये एक friend कहता है बस हम चारों ही इस restaurant के owner नहीं है और भी एक है जिसका नाम है Patty मारको's girlfriend ये सुनकर जिनी को बहुत दर्ध होता है नाई जिनी मारको के सालों पुराने वही इमिल को पढ़ने लगती है अब जिनी को मारको के साथ बिताये हुए सारे मुमेंट से आदाने लगते है प्रेजा जिनी को बहुत है झाल झाल सब यादों से जिनी रोने लगती है और मारको को चोड़तर चली जाने के लिए बहुत रिग्रेट करती है जिनी मारको की ओल्ड इमेल को डिलीट करने के बहुत कोशिश करती है लेकिन नहीं कर पाती है जिनी मारको को इंप्रेस करने को सोच कर मारको की आर्खिटेक्चर ड्रेस करने के लिए अपनी ड्रेस को तोड़ा और होड दिखने जैसे एजस्ट करके सेट्यूजिंग पोस्ट में काम करने लगती है, मारको नीचे आते ही उसे जिनी दिखती है, वो उसे उपर से नीचे तक एक बार दिखता है और पास आकर गुड मॉनिंग केता है, जिनी बहाना बना कर, मारकों से बात करने को ट्राइ करती है, लेकिन मारको कॉल रिजिट करता है, नेक्स सीन में, जिनी अपने डिजाइन प्लाइन को दिखाने के लिए मारको के घर जाती है, लेकिन वो वहाँ नहीं था, सो जिनी उसे कॉल करके, डिजाइन प्लाइन देखने को कहीते हैं लेकिन मारको मैं आप बहुत बिजी हूँ के कर मना करता है लेकिन जिनी तुम जहां पर हो मैं वहीं पर आती हूँ के कर कॉल कट करते है जब वहां पर पहुंचती है मारको वहां से निकाच चुकाता सो जिनी बहुत मेनद करके निक्स प्लेस को जाती है लेकिन जब वह बस में होती है मारको और एक प्लेस कहीता है जिनी बीच रास्ते में ही बस से उदर कर ट्रेंग में जाती है ट्रेंट से उतर कर जिनी मार्को को कॉल करती है अब मार्को मुझे रेस्टोरेंग में लग कर आना पड़ा क्याटरिंग के कुछ पॉब्लम को टीक करना ता करके जूट कहीता है ये सुनकर जिनी का दिल तूट जाता है निक्स दे जिनी अपने डिजाइन प्लैंस को लेकर मार्को के रेस्टोरेंट में आती है लेकिन मार्को इसे इग्नोर करके किचन में जाकर काम करने लगता है जिनी भी उसके पीछे ही जाती है और पूछती है तुमने क्यों मुझे तुमारे आर्किटेक्ट बना कर हैर किया है और सारी डिजाइन जिनी और मार्को ने अपनी कॉलिज देश में सापने बनाई थी एक देखते हुए मार्को को जिनी की साथ की सारी मेमोरे सिये के करके याद आने लगती है एक दिन मार्को ने जिनी को फैमिली मेंबर्स और फ्रेंज के सामने मैरेज के लिए प्रोपोस किया था सबने जिनी को प्रोपोसल एकसेट करने को कहा था लेकिन जिनी रोकर I'm sorry कहते हुए फ्लावर बुके को फिंग कर वहां से चली गई थी किसी को कुछ समझ में नहीं आया था बाद में मार्को को पता चलता है कि जिनी बासिलोना जा रही है मार्को जिनी के पास जाकर उसे रोकने की बहुत कोशिश करता है लेकिन जिनी बिना कुछ कहे बासिलोना चली जाती है प्रेजिन में मार्को जिनी की डिजाइन्स को रिजेट करता है जिनी चातर वजा पुछती है, मार्को के इता है, मुझे डिसाइन्स पसंद नहीं आया है, बस इसे जिनी खुस्सा होती है, और पुछती है, डिसाइन्स में क्या फॉल्ड है, बताओ मुझे, मैं फिक्स करूंगी, मैंने ये डिसाइन्स बनाने में बहुत मेहनत और टाइम किया है उन दिनों में मैं भी सोष रहा था कि क्यों कि दिन में सब कुछी छीज हुआ क्यों मुझे चोड़ कर चली गई है सब ей तो मुझे सब के सामने एक फूल बना और कड़ान दिया उसे जिनी रोकर की ती है मैं तुम्हें हड करना नहीं चाहती थी आप मारको कहता है कुछ भी हो तुम मुझे बता सकती थी कि तुम्हारी मा की कहने की वज़े से तुम बासलों ना गई ती नहीं कहने से अब मैं तुम्हें कभी भे ट्रस नहीं कर सकता हूँ और वहां से जाने लगता है जिनी पीछे ही जाकर उसे हग करके कहिती है मारको प्लीज मुझे मौफ करो आप मारको उसे पुष करते हुए कहिता है मैं लाइफ में मुवान हुआ हूँ जिनी लेकिन जिनी उसे किस करती है मारको तुम्हें एही चाहिए ना कहते हुए ओबी जिनी को किस करता है और दोनों intimate होते है डिजेन रिजट होने से जिनी बहुत उदास्ती तब अचानप उसे मारको से कॉल आता है जिनी भाग के जाकर कॉल पिक करती है उस तरफ से मार्को की girlfriend पैटी कहीती है मार्को ने finally तुमरी designs को अप्रो किया है Next scene में पैटी college days के जिनी की तरह hair stand करके मार्को के पास आती है मार्को उसे हग करके किस करता है जिनी, मार्को और पैटी एक दूसरे को किस करते हुए देखती है और उसके आंकों में आंसो आने लगते है एक दिल, रिस्टोरेंट में बहुत important order था लेकिन एक शफ नहीं आया था सो मार्को और उसकी team बहुत tension में थे एक पता चलकर जिनी जाकर उन्हें मदद करती है मार्को और जिनी college reunion को साथ में जाते है पाटी के बाद जिनी कहती है पिना बता है तुम्हें चोड़तर चली जाने के लिए I'm sorry मार्को कहता है तुम्हारी fear और need को understand नहीं करने के लिए I'm sorry तू निक्स दे जिनी पाटी को मिलने के लिए किछन में जाती है वो मार्को को surprise देने के लिए गेग देख कर रही थी पाटी से बात कते कते जिनी कहती है तुम क्यों मार्को को उसने love किया हुआ लड़की के साथ रेने नहीं दे सकती हो मैं उसकी past और future हूँ मैं मार्को के life के big part हूँ मैंने उसे पहले love किया है इसे पैटी कहती है लेकिन तुमने chance को खो दिया है जिनी कहती है लेकिन मैं उसे अभी भी love कर रही हूँ वो भी मुझे love कर रहा है प्लीज पैटी, just let him go पैटी कहती है हमारा love, तुमारी love की तरह romantically नहीं start हुआता हमारा love बहुत unexcitingly हुआता हम पहले friends टे बात में धीरे धीरे एक दूसरे को पसंद करने लगे है लेकिन हमारी love में ज़रूर respect और trust है I love him और love में कोई fear नहीं है मैं wish करती हूँ कि तुमें भी future में ऐसा ही love मिलेगा केकर पैटी बाहर चली जाती है जिनी I'm sorry केटे हुए उसके पीचे ही जाती है नरस पैटी की हाथ reconstruction work को लग जाता है और सारी woodwork उनके उपर गिर कर दोनों गाहिल होते है उन्हें hospital लिया जाता है मारको बाग कर hospital आता है जिनी को देखकर पुछता है Are you okay? और वहां से पैटी के पास जाता है पैटी को प्यार से किस करके उसे वाड में ले जाता है यह देकर जिनी को बहुत दुख होता है बाद में पैटी मारको से कहीती है मेरे feelings के साथ मत खेलो Be fair तुमारा choice कौन भी हो मैं accept करूंगी अगर तुम मुझे juice करोगे तो मैं अगर तुम उसे juice करोगे तो वो निक सीन में मारको flower book के आउट एक envelope को लेकर जिनी के पास जाता है और पहली बार जिनी ने propose करते हुए दिया हुआ drawing को दिका कर केता है मैंने तुमें बहुत love किया था सो जब तुम मुझे चोड़ कर चली गई थी मुझे बहुत दर्ध हुआ था जब मैंने वो email लिका था I mean every word मेरा heart beating गुसा और दर्ध से तग गया था I moved on जब मैं पैटी से मिल गया मैं फिर से normal बन गया जब मैं फिर से तुमें मिला मेरा गुसा मेरा दर्ध तुमारे लिए मेरा love फिर से आ गया लेकिन अब जब भी मैं तुमें सोचता हूँ मुझे पैटी याद आती है अगर मैंने कुछ गलत किया तो I'm sorry जब भी मैं पैटी मेरी life में नहीं हे करके सोचता हूँ मुझे ऐसे लगता है कि माफ किया है और जिनी को किस और हग करके पैटी के पास चला जाता है जिनी मार्को की इमेल को डिलिट कर ही देती है दीरे दीरे जिनी नॉर्मल होती है मार्को पैटी को मैरेज के लिए प्रपोस करता है पैटी कुशी से एकसिप करती है जिनी हर हैंसम लंकों में अपनी लव को डूबने लगती है फाइनली एक से कनेक्ट होती है ऐसे ए मुवी यहीं पर इंड होती है गर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करके कमेंड में इस लिख देना हम फिर मिलेंगे नए मुवी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और स्टे टून